Hello friends, welcome to Indian Kitchen Cravings. आज हम बनाने वाले हैं एक बहुत ही काम में आने वाला गुलाब जल। गुलाब जल बहुत ही इम्पॉर्टेंट है हमारी स्किन के लिए। स्किन का पी एच बैलेंस करता है। एक्ने में जो टीनेज प्रॉब्लम रहता है, एक्ने का, पिंपल्स का, उसके लिए भी गुलाब जल बहुत ही गुणकारी होता है। स्किन की पफीनेस को भी यह कम करता है। हमारे बालों में भी यह बहुत ही शाइन देता है, स्किन को टोन करता है। और स्किन डिसऑर्डर्स अगर रहते हैं, कुछ रैशेज होते हैं, उसके अंदर भी गुलाब जल बहुत ही काम में आता है। कई बार यह डी स्ट्रेस का काम करता है, हेडेक में भी काफ़ी हेल्पफुल होता है। तो चलिए आज हम बनाएंगे गुलाब जल घर में एकदम फ्रेश लाल गुलाब की पत्तियों से। चलिए शुरू करते हैं। बहुत ही सिंपल इजी टेक्निक से बनाएंगे हम। Let's begin. गुलाब जल बनाने के लिए हमने यहाँ पर आठ से दस गुलाब के फूलों की इस तरह से पत्तियाँ निकाल ली हैं। लाल गुलाब मैं यहाँ पर इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहें तो पिंक रोज़ भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन लाल गुलाब का बहुत ही अच्छा गुलाब जल बनता है और एकदम ताज़ा ताज़ा फूल हमने लिए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं गुलाब जल बनाना। बहुत इजी तरीके से हम आज गुलाब जल बनाएंगे। इस तरह से मैंने एक बड़ा बर्तन लिया है, थोड़ा सा चौड़ा भी है। इसमें हम दो कप पानी मिलाएंगे। एक कप गुलाब जामुन बनाने के लिए हमें दो कप पानी इस्तेमाल करना होगा। गैस हमने ऑन कर दी है। इसके अंदर हम इस तरह से एक जाली रखेंगे। इसमें हम अब गुलाब की पत्तियां इस तरह से डाल देंगे साइड्स में। इसके ऊपर हमें बर्तन रखना होगा, इसलिए हम साइड्स में इस तरह से गुलाब की पत्तियां डाल देंगे। अब हम इस रैक के ऊपर एक बड़ा बर्तन और रखेंगे इस तरह से।
अब इसके ऊपर हम ढक्कन जो है उल्टा करके लगाएंगे। इस तरह से ढक्कन उल्टा करके लगाएंगे। जब भी भाप बनेगी, वो जब इस सतह पर लगेगी सरफेस के ऊपर, तो वो नीचे गिर के हमारा हमने जो बर्तन रखा है उसके अंदर गिर जाएगी। तो अब भाप को हम कंडेंस करने के लिए यहाँ पर हम आइस का इस्तेमाल करेंगे। जैसे ही भाप को या वेपर्स को ठंडी सतह मिलेगी, कोल्ड सरफेस मिलेगी, तो वो कंडेंस हो जाएगी। तो बीच में मैंने यहाँ पे आइस रख दिया है, ढक्कन हमने उल्टा करके रखा है और इसी तरह से हम मीडियम फ्लेम रख देंगे। भाप बनती रहेगी और वो कलेक्ट होती जाएगी। आप देख पा रहे हैं किस तरह से बर्फ मेल्ट होने लग रही है, क्योंकि जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ रहा है और वेपर्स या जो भाप है वो ऊपर उठ रही है, ठंडी सरफेस के ऊपर लग रही है, वैसे वैसे वो अंदर पानी के रूप में हमारे बर्तन में इकट्ठी होती जा रही है और ऊपर गर्माश के कारण हमारा आइस मेल्ट होता जा रहा है। इस पूरे प्रोसेस को लगभग बीस मिनट लगेंगे, पंद्रह से बीस मिनट लगते हैं। अगर आपकी आइस पहले मेल्ट हो जाती है तो आप आइस और रख सकते हैं। एक बार मैंने आपको खोल के दिखाना है, इसलिए देखिए थोड़ा थोड़ा अभी मुझे दस मिनट हो चुके हैं। दस मिनट में ये थोड़ा थोड़ा पानी इकट्ठा होना शुरू हुआ है। यही हमारा गुलाब जल है। मैं फिर से इसे कवर कर देती हूँ। आप देख सकते हैं बर्फ कितनी ज़्यादा पिघल चुकी है, पानी इकट्ठा होने लग गया है। ये पानी गर्म हो चुका है, इसलिए अब हम इस पानी को हटा देंगे। अंदर के टेम्परेचर की वजह से ये पानी काफ़ी गर्म हो चुका है। अब मैं यहाँ पर और एक बर्फ़ का पीस रख दे रही हूँ। आप देख सकते हैं मैंने बर्फ़ बड़े बर्तन में जमाया है। आइस क्यूब्स मैं यहाँ इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ क्योंकि आइस क्यूब्स तो बहुत जल्दी से मेल्ट हो जाएंगे। बीस मिनट हो चुके हैं। अब मैं फ्लेम ऑफ कर दे रही हूँ और मैं जब ठंडा हो जाएगा उसके बाद मैं ढक्कन हटा के देखूंगी। अब थोड़ा ठंडा हुआ है, हमें इसे सावधानी से हटाना है। ऊपर थोड़ा पानी रह गया है।
अगर हम जल्दीबाजी में निकालेंगे तो ये पानी गिरने का चांसेस रहेगा। देखिए इस तरह से बीच के कंटेनर में जो पानी इकट्ठा हुआ है वो है हमारा गुलाब जल। एकदम प्योर गुलाब जल हमने बना लिया है। और नीचे आप देख सकते हैं किस तरह से गुलाब की जो पत्तियां हैं उनका कलर एकदम पानी में आ गया है। आप देख सकते हैं पत्तियों ने अपना लाल रंग पानी में छोड़ दिया है और जो सारे जो पत्तियों के गुण हैं वो हमारे पास गुलाब जल के रूप में इकट्ठे हो गए हैं। तो ये देखिए लाल रंग का जो पानी है ये जो बर्तन में रह गया है, गुलाब की पत्तियों के साथ जो हमने पानी डाला था वो ये पानी है जो लाल रंग का हो चुका है और हमारा गुलाब जल एकदम सफ़ेद पानी की तरह बन गया है। उसे ठंडा करके हम बॉटल में भरेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए एकदम प्योर गुलाब जल हमने बॉटल में भर लिया है और बहुत ही गुणकारी होता है गुलाब जल, और घर में जब बनाएंगे तो एकदम प्योरिटी के साथ बनेगा। I hope you like this procedure. I hope you like this recipe. Please do like, share and subscribe my channel. Cook with the best.